आइए हम और आप मिलकर सोचते हैं कि आखिर साइबर क्राइम क्या होता है और ये कितना खतरनाक होता है। क्या किसी को जान से मारना या उसको जान से हानि पहुंचाना या फिजिकली हानि पहुंचाना साइबर क्राइम कहलाता है? नहीं, सिर्फ ये ही साइबर क्राइम नहीं है। यदि हम साइलेंटली और मेंटली भी किसी को परेशान करते हैं तो वो भी साइबर क्राइम होता है। वैसे साइबर क्राइम के कई प्रकार होते हैं। पिछली बार मैंने आपको बताया कि साइबर क्राइम चिढ़ाना, किसी को बुलिंग करना भी साइबर क्राइम होता है। आज हम एक दूसरे साइबर क्राइम की बात करते हैं और उसे कहते हैं आइसोलेशन। आइसोलेशन का मतलब होता है किसी को ग्रुप में से पहले ग्रुप में उसको शामिल करना और उसके बाद उसको उस ग्रुप से निकाल देना, तो ये कहलाता है आइसोलेशन। ये किसी के साथ भी हो सकता है, एक छोटे बच्चे के साथ भी हो सकता है, एक टीनेज के साथ भी हो सकता है, किसी महिला के साथ भी हो सकता है या किसी पुरुष या कपल के साथ भी हो सकता है। इसे हम कहते हैं साइबर क्राइम का वो फॉर्म जो आइसोलेशन के जरिए हम क्राइम करते हैं किसी के ऊपर, वो कहलाता है आइसोलेशन क्राइम। अब जिसे एक छोटे छोटे से उदाहरण से मैं आपको समझा सकती हूँ। समझिए एक तीन चार साल का बच्चा है, उसको सारे बच्चे एक साथ खेल रहे हैं और खेल के उसे अपने ग्रुप में लेते हैं। पहले उसे फुटबॉल टीम जैसी छोटी सी बनती है और उसे अपने टीम में रखते हैं, लेकिन अचानक उसमें से कोई बच्चा ऐसा होता है जो कि साइबर क्राइम या क्राइम बुलिंग टाइप की जिसकी मेंटलिटी होती है, जिसकी चिढ़ाने की प्रवृत्ति होती है और जिसकी क्राइम जैसी प्रवृत्ति होती है, दिमागी तौर पे जो दूसरों को परेशान करने में जिसे खुशी मिलती है, वो क्या करेगा कि किसी एक बच्चे को जो थोड़ा सा सीधा या कमज़ोर है या जिसको उसको बुलिंग करनी है या उस जिसके प्रति उसको साइबर बुलिंग करनी है, वो उस बच्चे को क्या करता है, पहले अपने फुटबॉल टीम में लेता है। और जब वो फुटबॉल टीम में ले करके खेलने के लिए सब बच्चे एक साथ तैयार होते हैं, अचानक वो बिना किसी कारण से, बिना किसी बात के एक बच्चे को अपनी टीम से निकाल देता है और कहता है कि अभी तुम जाओ, हमको तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, हम लोग इतने बच्चे काफ़ी होते हैं। और क्योंकि फुटबॉल उस बच्चे का होता है जो बुलिंग करता है, जो क्राइम करने की प्रवृत्ति वाला होता है, तो जिसका फुटबॉल होता है या जो पैसे वाला होता है या जो ज़्यादा डोमिनेटिंग नेचर होता है या जिसके माँ बाप ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं बच्चों के खेल में, ऐसे बच्चों के पास ज़्यादा हिम्मत होती है, ज़्यादा उनके पास पावर होता है दूसरे बच्चों को डराने का। तो उस एक बच्चे को पूरे ग्रुप में से निकाल जब वो देता है तो बाकी बच्चे उसका विरोध नहीं कर पाते हैं। तो जिस बच्चे को निकाला जाता है वो मेंटली हैराश होता है, वो मेंटली परेशान हो जाता है। और ये जो मेंटली परेशान करने की आदत है या तरीका है, वो भी एक प्रकार का साइबर क्राइम कहलाता है। ये छोटे बच्चों की बात हो गई, लेकिन अगर हम टीनेज की बात करें तो समझिए कोई सोलह सत्रह साल वाले बच्चों का एक ग्रुप बना हुआ है। वो लोग आपस में व्हाट्सएप ग्रुप बनाएँ कि जब भी हम कोई एक्टिविटी करेंगे हम व्हाट्सएप ग्रुप पे सबको बताएँगे। अब एक पिक्चर का प्लान बनता है, या समझ लीजिए कोई मॉल जाके शॉपिंग करने की आउटिंग का इनका प्लान बनता है, तो सब लोग तैयार हो जाते हैं कि कल सब लोग ग्रुप में एक साथ जाएँगे इस तरह से। और अचानक वो लोग क्या करते हैं, किसी एक को ग्रुप में वो बात नहीं बताते हैं और एक अंदर ही अंदर दूसरा ग्रुप तैयार कर लेते हैं और वो सारे लोग एक जन को छोड़ देते हैं और बाकी मिल करके या तो मॉल शॉपिंग के लिए या आउटिंग के लिए या डिनर के लिए जैसा भी हो, वो लोग अपना ग्रुप लेकर के चले जाते हैं। तो उसमें से जो छूट जाता है वो बहुत बुरा फील करता है, वो आइसोलेटेड फील करता है, अकेलापन फील करता है और उसको लगता है कि मेरे में कोई अच्छाई ही नहीं है कि ये लोग मेरे को अपने साथ में रखना नहीं चाहते हैं। जबकि ये सिर्फ मजाक मजाक में किया गया एक क्राइम होता है, इसके पीछे कोई इंटेंशन नहीं होता है, ना कोई बुलिंग का इंटेंशन होता है, लेकिन अनचाही ही अनचाही ही एक व्यक्ति एक दूसरे व्यक्ति के प्रति कुछ ना कुछ गलत काम कर जाता है जो उसको मेंटली हरास करता है। इसी तरह ठीक लेडीज़ लोगों में भी होता है कि हम कोई ग्रुप बनाते हैं और ग्रुप बनाकर डिसाइड करते हैं कि हम लोग जब भी लंच पे जाएँगे या पिकनिक पे जाएँगे या कोई भी ऐसे धर्म स्थान पे जाएँगे या सामूहिक रूप से कोई कार्य करेंगे तो आपस में इस ग्रुप में चर्चा की जाएगी और सारे लोग मिलजुल कर करेंगे। लेकिन एंड टाइम पर अंदर ही अंदर आपस में फ़ोन करके या आपस में चर्चा करके फ़ोन द्वारा या एक कोई नया ग्रुप का निर्माण कर लिया जाता है और उस पूरे ग्रुप में से किसी एक लेडी को या एक जेंट्स को या एक कपल को छोड़ दिया जाता है, नहीं बताया जाता उसको, और बाकी सारे लोग मिलकर के चले जाते हैं। तो जिसको छोड़ा जाता है वो हैराश होता है, वो मानसिक रूप से बहुत परेशान होता है और वो ये सोचता है कि मेरे में ऐसी क्या कमी थी, या मैंने ऐसी कोई ना कोई गलती की, या मेरा स्वभाव अच्छा नहीं है, या मेरी जो बात करने की स्टाइल है वो क्या अच्छी नहीं है, ये लोग मेरे को क्यों छोड़ दिए, मैं अकेला कैसे रह गया। वो बोलेगा कुछ नहीं, वो दिखाएगा भी कुछ नहीं, लेकिन अंदर ही अंदर वो घुटता रहता है।
तो इस प्रकार से जो बुलिंग होती है, इस प्रकार से जो हम उस व्यक्ति के प्रति मिसबिहेव करते हैं, उसको अकेला छोड़ देते हैं, उसको अकेला ग्रुप में से बाहर निकाल देते हैं, ये भी एक प्रकार का साइबर बुलिंग या साइबर क्राइम कहलाता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप किसी के प्रति मार धाड़ करें तो ही साइबर क्राइम होगा, या किसी के प्रति गाली गलौज करें, या किसी के प्रति कोई बुरे अपशब्द कहें तो ही होगा। आप अपनी छोटी छोटी एक्ट के द्वारा छोटे छोटे मिसबिहेव के द्वारा छोटी छोटी अननोइंगली आप उसके प्रति दुर्भावनापूर्वक व्यवहार के द्वारा बुलिंग करते हैं, क्राइम करते हैं, और जो उसको मानसिक रूप से परेशान कर देता है। तो याद रखिए, आप भी शिकार हो सकते हैं इस चीज़ के, या आप भी शिकारी हो सकते हैं इस चीज़ के। आपके द्वारा भी ये क्राइम किया जा सकता है जिसकी आपको खुद पहचान नहीं होती, जिसका पता आपको खुद नहीं चलता है। लेकिन यदि आप जब दूसरे के व्यवहार में देखते हैं ये चीज़ें होते हुए और आप दुखी होते हैं, और फिर जब कभी आप अपने व्यवहार के बारे में विचार करते हैं तो आपको समझ आता है कि अरे ऐसा तो मैंने भी किया था, ये तो बहुत गलत बात है, मैंने उसके प्रति बहुत गलत तरीके से व्यवहार किया। तो इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है कि आपका जो छोटा से छोटा गलत व्यवहार दूसरे के प्रति या दूसरे को अकेला कर देने वाला, ग्रुप में से निकाल देने वाला, या हम उसको क्यों बताएं, हम चुपचाप कर लेते हैं ये काम, हम उसके साथ शेयर नहीं करते हैं, उसको क्यों लेना है साथ में, वो मोटा है इसलिए नहीं लेते, वो पतला है इसलिए नहीं लेते, वो खाता ज़्यादा इसलिए नहीं लेते, या उसका बात करने का तरीका ज़्यादा अच्छा नहीं इसलिए नहीं लेते। तो ये सब बहुत गलत बात हो जाती है उसके प्रति। ऐसा व्यक्ति बहुत आहत हो जाता है और उसके प्रति हम कहीं ना कहीं साइबर क्राइम कर बैठते हैं। तो प्लीज़ आप क्राइम अपने प्रति होने से भी आप सचेत रहिए। यदि आपके साथ कोई ऐसा करता है तो आप उसको ज़्यादा दिल पर मत लीजिए। ये मत सोचिए कि कोई प्रकार की आप में कमी है इसलिए उन्होंने इस तरह से किया आपके साथ, या ये मत सोचिए कि आप कहीं गलत थे इसलिए किया। ये सोचिए कि वो लोगों की ऐसी करने की आदत है। हो सकता है कि वो आपकी इतनी बहुमूल्य दोस्ती को डिज़र्व ही नहीं करते हैं, वो आप लोगों के लायक ही नहीं है कि वो आपको अपने साथ शामिल कर सके। और आप कोई अच्छे कामों में अपनी शक्ति को लगाइए, कोई क्रिएटिव वर्क में, कोई कंस्ट्रक्टिव वर्क में लगाइए, और समय के साथ हर व्यक्ति को अपनी गलती का एहसास हो जाता है। विश्वास मानिए, जिस दिन उस गलत व्यक्ति को अपने व्यवहार का की गलती का पता चलेगा, वो स्वयं बहुत लज्जित हो जाएगा।
लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप स्वयं भी ऐसा व्यवहार नहीं करते होंगे। आप अपने व्यवहार को भी चेक करिए कि क्या आपने अपने ग्रुप में से, अपनी फ्रेंड में से, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में से किसी के प्रति इस ढंग का व्यवहार किया है क्या कि आपने किसी एक व्यक्ति को अकेला छोड़ दिया एंड टाइम पे, जबकि तय ये हुआ था कि जो भी कार्य करेंगे वो पूरा ग्रुप का ग्रुप एक साथ करेगा। और आखिरी समय में आप अपना विचार बदल देते हैं और सारे लोगों को, इनफैक्ट सबसे ज़्यादा दुख तब होता है जब आप सारे लोगों को कन्विंस करके अपनी साइड में मिला लेते हैं और किसी एक व्यक्ति को अकेला छोड़ देते हैं। तो जो व्यक्ति अकेला छूटता है उसको सबसे ज़्यादा तकलीफ उस समय होती है। तो कृपया अपने व्यवहार पर ध्यान दीजिए, जरा सोचिए इस बात को और जरा विचार मंथन कीजिए कि कहीं हम भी ऐसा तो नहीं कर रहे हैं किसी के प्रति, ऐसा कोई गलत व्यवहार तो नहीं कर रहे हैं जो उसे इतना मानसिक तनाव दे रहा है और लगातार दे रहा है कि वो कभी-कभी डिप्रेशन में भी चला जा सकता है और बहुत ज़्यादा उसके साथ अगर ऐसा गलत व्यवहार होता है, ये फैमिली में भी होता है। कभी-कभी हम दो बच्चों के बीच में भी इस तरह से करते हैं। कभी-कभी हम घर के देरानी जेठानी, बहनों बहनों में या चार छः लोगों में या पूरे परिवार के बीच में किसी एक को छोड़ देते हैं, उसको कोई चीज़ में शेयर नहीं कि क्योंकि वो कम पैसे वाली है या कम गरीब या गरीब घर में गई है, या हो सकता है उसका व्यवहार थोड़ा कड़क हो या उसके उसका नेचर जो ऐसा हो कि वो थोड़ा अलग चिड़चिड़ा नेचर की हो, तो कोई उसके साथ किसी चीज़ का शेयर नहीं करता। पर विश्वास मानिए उसको बहुत दुख होता है जब उसको सच्चाई का पता चलता है। तो कृपया आप ऐसा कोई व्यवहार किसी के प्रति मत करिए। यदि आपने तय किया है कि मिलजुल कर कोई कार्य करेंगे तो उसमें आप अडिग रहिए, और यदि आप किसी को नहीं बताना चाहते हैं, नहीं शेयर करना चाहते हैं, तो उसको शुरू से इन्वॉल्व मत करिए अपने साथ में, उसको पहले से ही अपने ग्रुप में शामिल मत करिए, तो उसको उतना ज़्यादा बुरा नहीं लगेगा। और यही एक प्रकार का साइबर क्राइम का एक टाइप है जिसे हम आइसोलेशन बोलते हैं, यानी किसी को ग्रुप में से पहले ग्रुप में रखना और बाद में उसे चुपचाप से ग्रुप से बाहर कर देना, जिसकी उसको भनक नहीं पड़ती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा साइबर क्राइम है जिसकी आपको अंदाज़ा नहीं है कि ये दूसरों को कितना दुख पहुंचा सकती है, डिप्रेशन में ला सकती है और कभी-कभी तो आत्महत्या तक करने के लिए मजबूर कर सकती है। तो आइए इस बारे में हम जरा सोचें। Thank you.